हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel exam injection पर। दोस्तों आज हम सभी भारत के प्रमुख तेरह बड़े बंदरगाहों के विषय में पढ़ेंगे जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। दोस्तों आज की क्लास आपको एक नंबर जरूर आने वाले एग्जाम में पक्का करने वाली क्लास होगी, अगर आज की क्लास को आप पूरी शिद्दत के साथ पूरे मन से पढ़ते हैं तो। दोस्तों भारत में तेरह प्रमुख बड़े बंदरगाह हैं, जबकि भारत में छोटे छोटे बंदरगाहों की कुल संख्या एक सौ उनतालीस है। दोस्तों जो भारत का यह तटीय क्षेत्र है, यानी प्रायद्वीपीय भारत का जो तटीय क्षेत्र है, कहने का मतलब गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल क्षेत्र में जो तटीय भारत का क्षेत्र फैला हुआ है, प्रायद्वीपीय भारत का क्षेत्रफल है जो यह पाँच हजार छह सौ किलोमीटर का लंबा है। यानी कहने का मतलब यह है कि भारत की समुद्री तटीय सीमा रेखा पाँच हज़ार छह सौ किलोमीटर में फैली हुई है और इसी के अंतर्गत आते हैं तेरह प्रमुख बड़े बंदरगाह और कुल मिलाकर के एक सौ उनतालीस बंदरगाह हैं। लेकिन जो तेरह प्रमुख बड़े बंदरगाह हैं यही आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, बार बार एग्जाम में आते हैं और आपको एक नंबर दिलाने का जो काम करेंगे। आइए देखते हैं हम इन बंदरगाहों को। आइए सबसे पहले हम देखते हैं नंबर एक कांडला Kandla bandargah. Kandla bandargah गुजरात में है। कांडला बंदरगाह दोस्तों गुजरात में है, जो एक तरह से पूरी तरह से ज्वारी बंदरगाह है। कैसा बंदरगाह है? ज्वारी बंदरगाह है। और कांडला बंदरगाह को आप लिख लेना, पेन उठा करके कॉपी में नोट कर लेना दोस्तों कि कांडला बंदरगाह भारत का एक ज्वारी बंदरगाह है और इसको आयात निर्यात क्षेत्र के हिसाब अनुसार भारत सरकार ने कर मुक्त घोषित किया है। कांडला बंदरगाह भारत का एकमात्र बंदरगाह है जिसे कर मुक्त घोषित किया गया है, यहाँ पर कोई टैक्स नहीं लिया जाता है। नंबर दो पर जब हम आएंगे तो मुंबई बंदरगाह, महाराष्ट्र का मुंबई बंदरगाह मिलता है। फिर उसके बाद नंबर तीन पर Nhava sheva bandargah, Nhava sheva bandargah नंबर तीसरा बंदरगाह Nhava sheva bandargah है। Nhava sheva bandargah दोस्तों देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है, देश का सबसे सबसे बड़ा बंदरगाह है Nhava sheva bandargah. एक बात और याद रखना, Nhava sheva bandargah का नाम अब बदल दिया गया है। Nhava sheva bandargah का नाम बदल करके दोस्तों अब इसका नाम बदल करके पंडित जवाहरलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू कर दिया गया है। Nhava sheva bandargah का नया नाम क्या है? पंडित जवाहरलाल नेहरू रख दिया गया है। उसके बाद चौथे नंबर पर गोवा में देखते हैं हम, गोवा के बंदरगाह का नाम है मरमगांव। क्या नाम है? मरमगांव। उसके बाद पांचवें नंबर पर हमारा पांचवा बड़ा बंदरगाह पांचवा बड़ा बंदरगाह कर्नाटक का न्यू मंगलोर है। पहला कांडला गुजरात का, दूसरा मुंबई का मुंबई बंदरगाह महाराष्ट्र का, तीसरा Nhava sheva bandargah महाराष्ट्र का ही, चौथा बड़ा बंदरगाह मरमगांव जो गोवा का है, पांचवा बड़ा बंदरगाह न्यू मंगलोर जो कर्नाटक का है। उसके बाद छठवां बड़ा बंदरगाह कोचीन बंदरगाह है जो केरल का है। छठवां बड़ा बंदरगाह कोचीन बंदरगाह है जो केरल का है। उसके बाद सातवां बड़ा बंदरगाह, देश का सातवां बड़ा बंदरगाह तूतीकोरिन है, तूती तूतीकोरिन तमिलनाडु राज्य का है। उसके बाद तूतीकोरिन, हाँ और एक बात याद रखना, तूतीकोरिन बंदरगाह, तूतीकोरिन बंदरगाह का भी नाम बदल करके नया नाम रख दिया गया है B O B O Chidambaram, B O Chidambaram, यानी कि तूतीकोरिन बंदरगाह का नया नाम क्या है? बी ओ चिदम्बरम है। उसके बाद आठवां बड़ा बंदरगाह चेन्नई बंदरगाह है, वो तमिलनाडु का है। उसके बाद नौवां बड़ा बंदरगाह एन्नौर बंदरगाह है, वह भी तमिलनाडु का है, एन्नौर बंदरगाह तमिलनाडु का है। उसके बाद देश का दसवां बड़ा बंदरगाह, देश का दसवां बड़ा बंदरगाह विशाखापट्टनम बंदरगाह है। देश का दसवां बड़ा बंदरगाह कौन सा है? विशाखा। दोस्तों विशाखापट्टनम बंदरगाह भी देश का एक बड़ा बंदरगाह है, लेकिन यह बंदरगाह देश के बंदरगाह के क्षेत्रफल के अनुसार बड़ा नहीं है ना, क्षेत्रफल के अनुसार बंदरगाह के एरिया के हिसाब से देश का सबसे बड़ा बंदरगाह Nhava sheva bandargah है, लेकिन लेकिन गहराई के अनुसार दोस्तों, गहराई के हिसाब से देश का सबसे बड़ा बंदरगाह विशाखापट्टनम बंदरगाह है। कौन सा है? विशाखापट्टनम बंदरगाह है आंध्र प्रदेश का। दोस्तों एक बात और नोट करना, विशाखापट्टनम विशाखापट्टनम बंदरगाह के लिए एक बात और नोट करना दोस्तों, विशाखापट्टनम बंदरगाह पर ही जहाजी बेड़ाओं की मरम्मत होती है, जहाजों की मरम्मत करने का काम है और ज्यादातर नए जलयान बनाने का, पोतयान बनाने का काम विशाखापट्टनम बंदरगाह पर होता है। उसके बाद देश का ग्यारहवां बड़ा बंदरगाह Paradeep bandargah है जो उड़ीसा राज्य में है। उसके बाद देश का बारहवां बड़ा बंदरगाह, बारहवां बड़ा बंदरगाह पश्चिम बंगाल का कोलकाता बंदरगाह है। देश का बारहवां बड़ा बंदरगाह पश्चिम बंगाल का कोलकाता बंदरगाह है। उसके बाद देश का तेरहवां बड़ा बंदरगाह, तेरह नंबर पर बड़ा बंदरगाह अंडमान निकोबार द्वीप समूह का पोर्ट ब्लेयर बंदरगाह है।